इंसानों को सबसे वफादर साथी कुत्ता होता है जो अपने मालिक के लिए जान देने और जान लेने के लिए तैयार रहता है इसलिए आज भी लोग अपने घरों के रखवाली का काम कुत्तों को ही देते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि दुनिया में कुछ एसी नसले के कुट्टे भी होते हैं जो शेड़ से भी जादा खतरनाक और भेड़े से भी जादा वूर्तिले होते हैं हम आज आपको दुनिया भरके ऐसे ही खतरनाक डॉक ब्रिट्स के बारे में बताने जा रहे हैं जो इतने खतरनाक है कि इन में से कोई कुट्टे को पालने पर बेन लगा हुआ है दोस्तो अगर आपको वीडियो पसन आया हो तो वीडियो को लाइक कर देजिए और चैनल को सस्क्राइब कर दीजिए ताकि हम आपको आने वले समय में इसी ही इंट्रेस्टिंग जानकारी आगे देते रहे पीडबुल प्रजातिये कुट्टे सबसे खतरनाक और आकनमक नसले के होते हैं इनका वजन 16-30 किलो के बीज में होता है दुनिया भर के कई देशों में इन कुट्टों को रखने पर प्रतिबंद लगा दिया गया है हाला कि अमेरिका सहित कई अन्य देशों में पीडबुल को आज भी पाला जाता है लेकिन इनके आकरमकताओं को रोकने के लिए भेतर ट्रेनिंग की जरूरत होती है सन्थ 2015 में अमेरिका में ही पीडबुल के हमले से 28 लोगों की मौत की पुष्टी हो चुकी है इस प्रजातिय कुट्टे सबसे ताकतर बीट में से इकिनने जाते है इस नसले कुट्टों को अगर सही तरीके से ट्रेन और रख रखाव ठीक से नहीं हुआ तो इस कुट्टे प्रजाती बेहतर खतरनाक साबित हो सकता जर्मन शेफट जर्मन शेफट दुनिया के सबसे खतरनाक कुट्टों में से एक है इसे पुलिस या कुट्टों के रूप में भी जाना जाता है इसका वज़न 3-40 किलों के बीच होता है इसे कई देशों में पालने पर प्रतिबंद लगा दिया गया है परन्तु यदि इस नहसले के कुट्टे को सही प्रजेक्शन मिले तो यह एक वफादार और बहुत प्यारा करने वाला घरेलू पालतु कुट्टा होता है बुल मास्टिफ इस कुट्टे का नाम जैसा है उसी तरह का दिखाई भी देता है इस कुट्टे की पजाती भेडियों के जैसी होती है इसलिए इसका नाम वुल्फ हैब्रेट रखा गया है अमेरिका के कई राज्जों ने इस विशेस नसले को पालने पर प्रतिबंद लगा दिया है क्योंकि वे अपने मालिक के साथ साथ दूसरों के लिए भी खत्रा पेदा कर सकते है बॉक्सर बॉक्सर प्रजाती को शिकारी कुट्टे का वंशच कहा जाता है या अपने मजबुत जबड़ों से किसी को भी अपना शिकार बना सकता है इसकी पच्छान अड़याली कुट्टों के रूप में भी है इसका वज़न 30 से 35 किलो के बीच होता है हसकी हसकी प्रजाती कुट्टे खतरनाक होने के साथ साथ बहुत ही इंटेलिजन होते है इनका इसलेज डॉक के नाम से भी जाना जाता है इनहें बरफिली रास्तों पर बिना पहिये की गाड़ी खिशने के लिए भी जाना जाता है इनका वज़न 20 से 27 किलो के बीच होता है वेसे तो ये कुट्टे बहुत ही समझदार होते है लेकिन आकरमक होने पर ये किसी की भी जान ले सकते है यह जब आकरमक मूड में होते है तब किसी की भी जान ले सकते है इन नसले के कुत्तों के कारण अमेरिका में सन 1980 से लेके 1993 के बीच 15 लोगों की मौत हो चुकी है माला म्यूट माला म्यूट प्रजाती कुत्ते उत्तरी अमेरिका में पाई जाते है इस प्रजाती कुत्ते काफी समझदार होते है इनका वजन 34 से 59 किलो तक होते है ये कुट्टे आकरमक होने पर भी जान ले सकते है यह प्रजाति के कुट्टे इंटेलीजन होने के साथ साथ एनरजी और आकरमकता से भरे होते है University of Texas की study के अनुसार 1966-1980 के बीच इस कुट्टे के काटने से पास लोगों की मौत हो चुकी है Great Dan Great Dan प्रजाति के कुट्टे को अगर ट्रेनिंग देकर पालतू बनाया जाए तो ये स्टुरक्षा के लिहास से बहुत ही भेतरिंग कुट्टे लेकिन बिना प्रजिशन के अगर इस कुट्टे को रखा जाए तो ये बहुत ही खतरनाक साबित हो सकते है इस कारण से इने किलिंग मजिन के नाम से भी जाना जाता है इसका वजन चोपन से 90 किलो के बीच होता है बहुत जाता है